मिलेगी। वाह, बड़ी सुंदर व्यवस्था। भगवान राम ने इधर भूमिका बनाई कि गुरुजी की आज्ञा कैसे मिले। इधर शंकर जी चतुर्सखी का भेष बना के मिथिला में प्रवेश कर गए और ऐसा अद्वितीय आकर्षण है भगवान शिव के उस सखी भेष में कि मिथिला का कोई नागरिक ये समझ ही नहीं पा रहा है कि ये नई भर्ती हुई है मिथिला में। <laughs> समझ गए? जो भी देखता है वो यही कहता है कि ये तो यही वो है, ये ये अनेक रूपों में पता नहीं क्या क्या सोचते। मिथिला की ही वो सखी के रूप में सबको दिखाई दे रही है, भगवान शिव दिखाई दे रहे हैं मिथिला की सखी कि ये मिथिला ही की सखी है। सारे लोग जो भी देख रहे हैं, दृष्टिपात कर रहे हैं शंकर जी के ऊपर, ऐसा अद्भुत आकर्षण है कि जादू हो गया साहब। मिथिला के घर घर के लोग इसी बात को स्वीकार कर रहे हैं कि ये तो मिथिला की ही सखी है, मिथिला की सखी है। आज गुरुजी से आज्ञा कैसे मिले? भगवान राम ने भी भूमिका बनाई कि लक्ष्मण को माध्यम बना लें। किसे? लक्ष्मण को। भगवान राम हाथ जोड़ के खड़े हैं। विश्वामित्र जी ने कहा, राम कुछ कहना चाहते हो? कहे महाराज निवेदन करना चाहता हूं। क्या? ये लक्ष्मण जो आया है ना साथ में, छोटा भैया, हाँ हाँ हाँ, क्या है, इसके मन में इच्छा है कि मैं जनकपुर देख लूं। अच्छा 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 अच्छा, लक्ष्मण के मन में इच्छा है? कहे हाँ गुरुदेव। नाथ लखनपुर देखन चाही। लक्ष्मण की इच्छा है कि मैं जनकपुर देखूं। जनकपुर बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत समय से मन बना रहा है, लेकिन लेकिन क्या है, संकोच के मारे नहीं कह पा रहा है। आपका संकोच, मेरा संकोच और आपका संकोच। मैं बड़ा भाई हूं, आप गुरुदेव हैं, इसलिए मर्यादा आपकी भी मेरी भी, लेकिन कह नहीं पा रहा, मैं समझ रहा हूं। नाथ लखन पुर देखन चाही, प्रभु सकोच डर प्रगट न करही। आपका भी डर मेरा भी डर, संकोच है, अब आपकी आज्ञा हो तो। विश्वामित्र जी ने कहा देखो डर अच्छा नहीं होता है, बच्चे में बड़ों के प्रति डर हो जाए और इतना डर हो जाए कि कोई बात ही ना कह पावे, तो बड़ों को चाहिए कि बच्चे का डर निकाल दे, भय निकाल दे। ये धर्म कहता है, निकालना चाहिए जरूर। हमेशा भयभीत रहें तो ईमानदारी से बताओ वो बच्चे क्या सोचेंगे, उनका क्या भविष्य होगा, उनकी क्या सोच होगी। इसलिए बच्चों में भय यदि आ जाए और वो भय के कारण कोई बात नहीं कह पा रहे तो उनका भय निकालो, उनकी बात सुनो, और यदि अनुचित हो तो रोको, समझाओ, और उचित हो तो उन्हें शाबाशी दो। क्यों भाई, देना चाहिए ना शाबाश, बहुत अच्छी बात कही, वाह बेटा, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छा। ऐसा करना चाहिए। परिवार चलाने के तौर तरीके होते हैं। क्या होते हैं? तौर तरीके होते हैं। बच्चों में एक परिवार तो इतना खतरनाक था कि बच्चे बहुत डरते थे साहब, और क्या बतावें, बाप को डरना एक अलग बात है, माँ को भी डरते थे बच्चे। भाई ठीक है, पिता को डरे अलग बात है, लेकिन माँ एक ऐसी होती है कि बेटे बच्चे अपनी बात कह देते हैं और जिद भी कर जाते हैं, रूठ भी जाते हैं, तो माँ मना लेती है। बोलो भाई यही करते, यही तो संसार की लीला है। लेकिन इतना भय कि वो माँ से भी डरें और बाप से भी डरें बच्चे। एक दिन ऐसी घटना घटी साहब कि बच्चे जो है स्कूल पहुंच गए लेकिन जूते नहीं पहने थे। तो मास्टर ने कहा क्यों जूते पहन के नहीं आए हो, तुम्हारे माता पिता कैसे हैं, बच्चों को बिना जूते के भेज देते हैं, आज हम उनको डांटेंगे, गलत। बच्चों ने कहा कि आप माता पिता से कुछ मत कहना। क्यों? इसका मतलब है तुम्हारी गलती है। बोले गलती हमारी नहीं है, गलती माता ही पिता की है। क्या गलती है माता पिता की? कहे हमारे दोनों जूते व्यस्त थे। तो मास्टर बोला जूते व्यस्त कैसे व्यस्त थे? बोले सर हम स्कूल आने लगे तो एक जूता मम्मी लिए थी, एक जूता पापा लिए थे, वो आपस में। तो मैंने कहा कि जूतों से ही पिंड छुड़ाओ, वो स्कूल पहुंचो। अब बोलो भाई क्या है ये, घर है कि श्मशान बना रहे हो तुम घर को? बच्चों का भविष्य चौपट कर रहे हो अपनी मूर्खता के कारण। कोई बात भी आपस में हुआ करे तो बच्चों तक नहीं जाना चाहिए आवाज, आपस में ही समझ लिया करो, लेकिन वो शब्द तुम्हारे बच्चों तक नहीं जाना चाहिए, इतना ध्यान रखा जाए। क्योंकि बच्चों को इंसान बनाना है हमें, और हमारे चरित्र के माध्यम से ही बच्चे इंसान बनेंगे। और यदि श्रेष्ठ इंसान तुमने बना दिया तो यही बच्चे आगे भगवान बनेंगे, ये मैं दावे के साथ कह रहा हूं। इसलिए ध्यान रखना है, सोच समझ के अपने गृहस्थी को चलाना है, एक एक कदम सोच के रखना है, क्योंकि परिवार का भविष्य पूरा माता पिता के ऊपर डिपेंड रहता है, गार्जियंस के ऊपर डिपेंड रहता है। रहता है कि नहीं रहता है? आज मिथिला का हर घर, हर नागरिक इस बात को स्वीकार कर रहा है कि ये सखी तो यहीं की, ऐसा चरित्र भगवान शिव का। अब भगवान राम ने इधर प्रार्थना की तो विश्वामित्र जी ने कहा कि डर निकाल देना चाहिए बच्चों का। लक्ष्मण अगर भयभीत है तो क्यों है भयभीत? वो यदि उसके मन में इच्छा है कि जनकपुर देखना है तो भयभीत क्यों है? डर निकालना चाहिए। लक्ष्मण इधर आओ। अब इच्छा किसकी थी जल्दी बोलो, लक्ष्मण की थी कि भगवान की थी? पहले ये बताओ, भगवान की इच्छा थी कि नहीं? लेकिन बहाना लक्ष्मण का लिया। तो विश्वामित्र जी ने कहा कि लक्ष्मण इधर आओ। लक्ष्मण जी तुरंत आ गए। क्यों बेटा, जनकपुर देखना चाहते हो? जनकपुर देखने की तुम्हारी इच्छा है? लक्ष्मण जी बोले हमारा कोई परिचय ही नहीं जनकपुर में। भगवान राम ने कहा लक्ष्मण जब बड़े लोग आपस में बात कर रहे हो तो बीच में छोटों को नहीं बोलना चाहिए। लक्ष्मण जी बोले मामला क्या है हम समझ ही नहीं पा रहे हैं, समझ ही नहीं पा रहे हैं। आ विश्वामित्र जी मुस्करा गए। विश्वामित्र जी मुस्करा गए कि राम, जनकपुर लक्ष्मण को नहीं देखना है, जनकपुर तुम्हें भी नहीं देखना है, लेकिन जनकपुर वासी भक्त हैं, इसलिए आज भगवान आया है और इतनी प्रबल भक्ति है कि जनकपुर वासी तुम्हारे पास नहीं आ पा रहे हैं, क्योंकि उनकी भक्ति में इतनी प्रबलता है कि आज भगवान को ही दर्शन देने के लिए घर घर जाना पड़ेगा। इसलिए जाय देख आवहु नगर, सुख निधान दो भाई, ओ करो सुफल सबके नयन, सुंदर बदन दिखाए। आज्ञा मिली, भगवान राम लक्ष्मण को लेकर के चले साम मिथिला की गलियों में। गोस्वामी जी कहते हैं अब तो जनकपुरवासी दौड़ पड़े राम के दर्शन के लिए। धाये धाम काम सब त्यागी, ओ मन हो रंक निधि लूटन लागी। दौड़ पड़े मिथिला के अवाल वृद्ध नर नारी। ऐसा आकर्षण भगवान के रूप में। मैं एक बात कहता हूं, आकर्षण लोग कहते हैं कि सौंदर्य में होता है। ये रूप की सुंदरता सामान्य को तो प्रभावित कर सकती है, लेकिन भक्तों को प्रभावित नहीं कर सकती है रूप की सुंदरता। क्योंकि भक्त भगवान के रूप पर इसलिए प्रभावित होता है, पहले वो मुख का दर्शन नहीं करता है। दर्शन की परंपरा में चरण दर्शन है। एक बात सुन लीजिए, दर्शन की परं-, हमारे यहां जब आरती ठाकुर जी की शुरू होती है तो चरण से शुरू होती है, नहीं तो मुख से होना चाहिए। कहां से शुरू होती है? चरण से। इसका मतलब है आकर्षण मुख के प्रति है कि भगवान के चरण के प्रति? भगवान के चरण के प्रति। फिर चरणारविंद, हृदयारविंद, मुखारविंद आदि आदि की परंपरा। इसका मतलब क्या हुआ?